नमस्कार बोर्ड परिक्ष्या से पहले परिक्ष्या दो हजार चोबीस का आयोजन RCI सिक्ष्या गुरूप बानसूर की ओर से करवाया गया इस परिक्ष्या में मुडावर, कोट्टली, नारणपूर, बानसूर, छित्र के लबग 5,000 विद्ध्यार्तियों ने भाग लिया इन सभी विद्ध्यार्तियों तो बेहतरीन परिक्ष्या परणाम के लिए बहुत-बहुत सुबकाम नहीं इस परिक्ष्या में आपको objective परसंद के माध्यम से किस प्रकार से board परिक्ष्या में परसंद आते हैं उसकी practice करवाई गई मुझे लगता है कि आप सबका ये paper बहुत अच्छा हुआ होगा मैं विश्वास दिलवाता हूँ कि इसमें इसी pattern पर आपको board में paper मिलने वाला है अब आपके मन में एक बात आती होगी कि इसका answer की कब डलेगी मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि इसकी online answer की 13 फरवरे को RCI के आप facebook page से इसको देखें वहाँ पर आप answer की से इसको match करें इसके अलावा offline इसका जो परिक्षया परणाम गोसित किया जाएगा इसी के साथ जो विद्यारती इसमें topers रहेंगे उनका सम्मान समारो और परिक्षया परणाम के गोसना जो होगी वो 7 अप्रेल 2024 को किया जाएगा अब आपके mind में एक बात आती होगी कि यह परिक्षया परणाम गोसना और सम्मान समारो आयोजित कहा होगा मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि आपकी स्विधाओं के लिए हमने इसका आयोजन आपकी की तैसिल में आपकी के छेत्र में आपके वही सेंटर्स पर करवाया है लेकिन इसका परिक्षया परणाम गोसना और सम्मान समारो का आयोजन RCI 6 गुरू बानसूर के मेन कैंपस CBSC ब्लोक में होगा इसलिए आप सभी चाहे आपने एकजाम मुडावर चेत्र, कोड़तल चेत्र या नारणपूर चेत्र में दिया हो आप सभी को बानसूर ही RCI 6 गुरू बानसूर के कैंपस में पहुँचना होगा इसके लिए जिस सेंटर पर आपने परिक्षत दी है उसी सेंटर के पास आपको RCI की वहन सुईधाई है यानि बस आपको वहां मिलेगी आप उस बस से बैठ करके अपने सम्मान समारो के लिए आप पहुँच सकते हैं इसी प्रकार जैसे ही आपका सम्मान समारो कंप्रीट होगा उसके बाद में वो बसे वापस आपको आपके उसी सेंटर तक छोड़ देंगी इसके साथ ही मैं कहना चाहूँगा कि जो विद्यारती टोप 10 में स्थान प्राप्त करेंगे आपके पास इससे सम्मादित कोल हमारे केंप्रस से आएगा उन विद्यारतीयों से निवेदन रहेगा उनके अभिवावकों से निवेदन रहेगा कि आप अपने पेरेंट्स के साथ अपने खुद के वहां से आर्चे केंप्रस तक पहुँचने का प्रियास करें क्योंकि आपके अभिवावक जो है उनके लिए बसों की व्योस्ता हमने नहीं किये हैं केवल विद्यारतियों के लिए वहाउन शिविदा रहेगी इसलिए ध्यान रहे आप सबका ओनलाइन जो इसका आंस्वर की जो डाली जाएगी वो 13 फरवरी को फेस्बुक पेज पर आप अपने परिक्षयत दी है इस पर आपने कितना प्रफोर्मेंस रहा उसके आधार पर साथ ही स्कोलर्शिप की अनॉंस्मेंट आपके लिए साथ अप्रेल 2024 को किया जाएगा इसलिए साथ अप्रेल 2024 को आर्चें केंपस में अवस्य पहुंचें केंपस विजिट करें अपना परिक्षया प्रणाम देखें अपना सम्मान प्राप्त करें और आगे का भविस्य जो है उसमें क्या करना है किस प्रकार से करना है उसके लिए हमारे यहां उस दिन मोटिवेशन सेमिनार का और कैरियर सेमिनार का आयोजन भी किया जाएगा उसका भी हिस्सा बने नमस्कार